हे नमस्कार दोस्तों, मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने ही YouTube channel passport helpline पे, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification के साथ साथ अलग अलग कंट्रीज़ के वीज़ा और Passport के बारे में प्रॉपर रूप से जानकारी दी जाती है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन इशू को लेकर, जो कि मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबरों द्वारा मुझसे ये सवाल पूछे जाते हैं। और दोस्तों, अगर आपके साथ भी ये सिचुएशन आती है तो आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है कि अगर आपका Adhar Card के अलावा जो बाकी डॉक्यूमेंट आप लगा रहे हैं उसमें अगर डिटेल दोनों के आपस में मैच नहीं करते हैं तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए। जैसे कि Adhar Card तो बिल्कुल कॉमन है, वो तो सबको देना ही देना है, लेकिन उसके साथ जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे कि अगर आप नॉन ईसीआर के लिए अगर आप अपने टेंथ की Marksheet दे रहे हैं और वो आपके Adhar Card से मैच नहीं करता है, कुछ ना कुछ उसमें डिफरेंस है, आ, कुछ ना कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है या फिर टोटली डिफरेंट है, ठीक है। जैसे कि मान के चले कि आपके Adhar Card पे आपका जो Date of birth है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है, लेकिन वही आपका जो Marksheet है उस पर 17 अगस्त है, 16 अगस्त है, मतलब ये कि वो मैच नहीं कर रहा है। आपके जो Adhar Card है उसमें आपकी नाम का स्पेलिंग कुछ और है, वही आपके Marksheet पे आपका नाम का स्पेलिंग कुछ और है। कहने का मतलब ये है कि मेरा ये बोलने का मकसद है कि दोनों में अगर कुछ भी एक नॉर्मल सा एक स्पेलिंग मिस्टेक भी है तो ये आप मान के चले कि आपका एप्लीकेशन जो है अपॉइंटमेंट के वक्त होल्ड हो जाएगा। वहाँ पे जो Passport ऑफिसर होता है वो आपको वहीं पे आपका एप्लीकेशन होल्ड कर देगा। अब गाइज उनकी भी ये मजबूरी है क्योंकि ये सारा काम ऑटोमेटिक होता है, सभी चीज़ें ऑनलाइन है। अब सिस्टम जो है एक एप्लीकेशन का एक ही नाम ले सकता है, ठीक है, और आप एक ही एप्लीकेशन के दो नाम दे रहे हैं, दो अलग-अलग नाम के Date of birth दे रहे हैं, तो वो सिस्टम भी कैसे एक्सेप्ट करेगा। एक आदमी का एक कॉलम में एक ही Date of birth होगा। अब ऐसे में अगर आप दो अलग-अलग डॉक्यूमेंट दे रहे हैं तो वो मैच करेगा ही नहीं, तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। और आप ये भी नहीं बोल सकते कि सर ये मेरा सही है ये गलत है, क्योंकि आप वहाँ पे गलत डॉक्यूमेंट तो दे ही नहीं सकते हैं, सरकारी दस्तावेज है और किसी भी सरकारी काम में आप गलत जो भी डॉक्यूमेंट है जिसमें कुछ कमी है, कुछ भी गलती है, वो आप नहीं दे सकते हैं। ऐसे में दोस्तों क्या करना चाहिए, ठीक है, तो मैं आपको एक, बिल्कुल एक सॉलिड और एक जेन्युइन सॉल्यूशन देने वाला हूं आज के इस वीडियो में। पहला कंडीशन उन लोगों के लिए है जिनको जो है ईसीआर Passport चाहिए, ठीक है, जिनका, जिनको जो है केवल एक नॉर्मल ईसीआर Passport चाहिए, उनके लिए चीज़ें जो है बहुत आसान हो जाती हैं, बहुत ईजी हो जाती हैं, क्योंकि आपको ईसीआर Passport के लिए सिर्फ और सिर्फ आपका Adhar Card ही लगता है। अब आपके Adhar Card पे स्पेलिंग सही है या गलत है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप जो नाम दे रहे हैं, जो आपके Adhar Card पे जो मेंशन है वो ऑलरेडी जो है वो वहाँ पे वैलिड होगा।
मान लेते हैं कि मेरा नाम रियल नाम जो है रमेश है, लेकिन मेरा Adhar Card पे नाम सुरेश है। तो भाई अब दुनिया मुझे सुरेश के नाम से ही जानेगी क्योंकि मेरा सरकारी दस्तावेज पे जो नाम है वो सुरेश है। तो ऐसे में अगर आपके नाम में कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक है, कोई भी आपका Date of birth mistake है, तो आप सेम उसी मिस्टेक वाले नाम से, सेम उसी मिस्टेक वाले Date of birth से आप अपना Passport बनवा सकते हैं। उसमें कहीं कोई दिक्कत का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। लेकिन वही लोग जो कि नॉन ईसीआर मतलब कि ईसीएनआर Passport पाना चाहते हैं, ईसीएनआर Passport को अप्लाई करना चाहते हैं, उन लोगों को यहाँ पे जो है दिक्कत का सामना करना पड़ता है क्योंकि उन्हें अपने Adhar Card के साथ अपना Marksheet भी अटैच करना होता है। ऐसे में दोस्तों आपका जो Marksheet है वो आगे भी जाती है, आपका जो Marksheet है वो आगे आपका बोर्ड ऑफिस जाता है, वहाँ से वो वेरीफाई होने के बाद, वहाँ से अटेस्टेड होने के बाद ही आपका जो है आगे प्रोसेस होता है Passport एप्लीकेशन का। ऐसे में अगर आपका नॉर्मली कोई भी मिस्टेक है तो वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो गाइज यहाँ पे दो ऑप्शन है, ठीक है। पहला कि आप टेंथ के Marksheet का कुछ अल्टरनेट लगा दें, जैसे कि नॉन ईसीआर के लिए बहुत सारे ऐसे अल्टरनेटिव डॉक्यूमेंट्स हैं जिसको आप, आप as a evidence, as a document आप दे सकते हैं नॉन ईसीआर के लिए। लाइक अगर आपके पास आईटीआर की कॉपी है करेंट ईयर का या फिर पिछले दो साल का, तो वो चलेगा, ठीक है। अगर आपके नाम से कोई लैंड है या फिर कोई प्रॉपर्टी है जिसका आ, जो एसेट का जो वैल्यूएशन है वो टेन लाख रुपीज़ से ऊपर है और जिसको पाँच साल के अंदर अंदर ही उसको परचेज किया गया है, तो आप उसको भी as a solid proof of non ECR के तौर पे लगा सकते हैं। और भी चीज़ें हैं उसके साथ, लेकिन वो उतना कॉमन नहीं है तो उसके बारे में मैं नहीं जाऊंगा। प्लस अगर आपकी एज जो है, अगर आपकी उम्र है पचपन साल से ऊपर है, तो आप नॉर्मली जो है ऑटोमेटिकली नॉन ईसीआर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। आपको कोई भी सपोर्टिव डॉक्यूमेंट देने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है, क्योंकि पचपन साल से ऊपर वालों का जो है बाय डिफॉल्ट ही नॉन ईसीआर Passport बन जाता है। इस बात का आप ध्यान रखें। चलो मान लिया कि आप पचपन से नीचे के आते हैं और आप आईटीआर, क्योंकि नॉर्मली आईटीआर यार लोग नहीं भरते हैं, ठीक है, उतनी इनकम होनी चाहिए आईटीआर भरने के लिए, तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, वो है गैजेट। गैजेट बेसिकली होता है गाइस, भारत सरकार का एक राजपत्र होता है जो कि हफ्ते में दो दिन जो है वो छपता है, प्रिंट आउट होता है, जिसमें आप कोई भी गलती का सुधार, कोई भी भूल का सुधार आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको एक एफिडेविट के माध्यम से अपने जो है गैजेट में आपका नॉमिनेशन करवाना होगा, आपको गैजेट में प्रिंट आउट करवाना होगा कि हाँ मैं फलाना रमेश, जो कि मेरी वास्तविक जो है जन्मतिथि पंद्रह अगस्त है, लेकिन मेरे Marksheet में सोलह अगस्त हो गया है, लेकिन आप उसको पंद्रह अगस्त ही पढ़ें, पंद्रह अगस्त ही माना जाए। तो इस तरीके से अगर आप गैजेट करवा लेते हैं, तो अगर आप गैजेट का फोटो कॉपी प्लस अगर उसकी ओरिजिनल फोटो कॉपी अगर आप Passport ऑफिस लेकर जाते हैं तो वहाँ पे Passport ऑफिसर जो है इस बात को लेकर एग्री हो जाएगा कि वास्तव में जो है आपके Marksheet में ये दिक्कत थी, उसको आपने गैजेट के माध्यम से सुधार कर लिया है और वो आगे है जो आपके फाइल को आगे और बढ़ा देंगे, इनिशिएट कर देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे कुछ अलग-अलग आपको कैटेगरी वाइज आपके लिए सॉल्यूशन मैंने बताए हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है अगर आप नॉन ई सी आर Passport बनवाते हैं तो। तो दोस्तों आशा और उम्मीद करता हूं कि इस छोटे से वीडियो से आपका पूरा कंफ्यूजन जो था वो पूरी तरीके से दूर हो चुका होगा। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन है तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मुझे बहुत खुशी होगी आप सभी के सवालों का जवाब देने में। तब तक दोस्तों रखिए अपना बहुत सारा ख्याल, मिलते हैं किसी और वीडियो में, और आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद।